हेलो फ्रेंड्स, सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में Credit Card apply करने का complete process बताने वाला हूं। सो अगर आप लोग एक एसबीआई यूजर हैं, यानी कि State Bank of India के एक खाता धारक हैं और आप लोगों को भी Credit Card की जरूरत है, तो आज इस वीडियो को complete देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको Credit Card के लिए online apply करने का complete process बताने वाला हूं विथ प्रैक्टिकली। क्योंकि आपको भी पता है Credit Card से हम लोगों को काफी ज्यादा फायदा मिलता है। और वहीं पर मैं आपको बता दूं Credit Card के काफी सारे फायदे तो हैं ही, साथ ही नुकसान भी काफी सारे हैं। सो अगर आप लोगों को नहीं पता कि Credit Card के फायदे और नुकसान क्या-क्या हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट छोड़ देना, उस पर भी मैं एक पार्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको Online apply करने का complete process बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्त अगर आप लोग एसबीआई यानी कि State Bank of India के एक खाता धारक हैं और अगर आप लोग घर बैठे online SBI credit card के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए दो प्रोसेस है। सबसे पहला प्रोसेस, आप लोग एसबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के Online credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरा प्रोसेस ये है कि आप अपने मोबाइल में योनो एसबीआई ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, इस ऐप से भी आप Online credit card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको योनो एसबीआई एप्लीकेशन से Online credit card apply करने का complete process बताने वाला हूं। तो सबसे पहले क्या करें, आप अपने मोबाइल में अगर आपने अभी तक योनो एसबीआई ऐप को इंस्टॉल नहीं कर रखा है तो इंस्टॉल कर ले और अपना अकाउंट बना ले। मैंने ऑलरेडी अकाउंट बना रखा है। अगर आपको अकाउंट क्रिएट करना नहीं आता तो कमेंट आप छोड़ देना वीडियो के कमेंट सेक्शन में, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर एम पिन मांगा जाता है, एम पिन डाल देना है। जैसे ही एम पिन डालोगे आपका YONO SBI application open हो जाएगा। तो देखिए दोस्त, एम पिन डालने के बाद इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर से आप बैलेंस भी चेक कर सकते हैं व्यू बैलेंस पर क्लिक करके। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको Credit Card apply करने का प्रोसेस बताने वाला हूं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा कार्ड्स का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ऊपर में लिखा हुआ है क्रेडिट कार्ड्स और उसके जस्ट नीचे तीन ऑप्शन हैं, रिट्रीव या track application, link SBI credit card. अगर आपके पास ऑलरेडी Credit Card है तो आप यहीं से लिंक कर सकते हैं और जब आप लिंक कीजिएगा तो यहीं पर आपका Credit Card शो होगा। ठीक है, तो अब देखिए अगर आपको एक नया Credit Card बनवाना है तो नीचे में एक ऑप्शन है get a new SBI credit card, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, ब्राउज कार्ड्स और find your perfect credit card. तो आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं और ब्राउज वाले कार्ड्स पर भी क्लिक कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको कार्ड सजेस्ट किया जाएगा कि भाई आप इस तरह का कार्ड बनवा सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर मैं find your perfect credit card पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर देखिए कुछ सिंप्लीफायर है, यानी कि answer a few simple questions, कुछ यहाँ पर आपको आर्टिकल लिखा हुआ नजर आएगा, आप इसे रीड कर लेना। रीड करने के बाद आपको let's begin पर क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ पर we are unable to process your request, please try later. थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा होगा, इस वजह से ऐसा प्रॉब्लम दिख रहा है। ठीक है, तो जैसे ही आप let's begin पर आप क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का पेज आ जाएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपका एनुअल इनकम क्या है, यहाँ पर आप डाल दीजिए, अप्रॉक्स में डालना है। मान लीजिए आपका वन लाख है तो वन लाख डालिए। वैसे मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि यहाँ पर टू लाख डालना, ठीक है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि आपका मंथली स्पेंड कितना है, यानी कि आप डाइनिंग पर कितना खर्च करते हो एक महीने में, तो यहाँ पर आप जितना खर्च करते हो यहाँ पर ऐड कर दीजिए। उसके बाद फ्यूल पर कितना खर्च करते हो एक महीने में वो डाल दीजिए। उसके बाद इंटरनेशनल वो डाल दीजिए। मूवीज पर कितना खर्च करते हो ये भी डाल दीजिए। शॉपिंग पर कितना खर्च करते हो ये भी डाल दीजिए। और ट्रैवल पर कितना खर्च करते हो ये भी डाल दीजिए। अगर आप कहीं पर खर्च नहीं कर सकते करते होंगे, जैसे कि इंटरनेशनल में आप एक भी रुपया खर्च नहीं करते होंगे या फिर डाइनिंग में आप एक भी रुपया खर्च नहीं करते होंगे, तो आप उसे जीरो ही रहने दीजिए, ठीक है। उसके बाद आप शो कार्ड पर क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ पर आपका टोटल मंथली एक्सपेंस आ जाएगा, यानी कि आप एक महीने में टोटल इक्कीस हज़ार रुपये कुल मिलाकर के खर्च करते हैं। तो आपको शो कार्ड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपके सामने सजेस्ट किया जाएगा कि भाई आप लोगों के लिए ये कार्ड काफ़ी अच्छा रहेगा। तो अब आप कार्ड जिस भी कार्ड को लेना चाहते हो सिंपली उस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर देखिए सबसे पहला ऑप्शन है simply save SBI card. वैसे एक और कार्ड आता है simply click SBI card. दोनों ही कार्ड काफ़ी अच्छा है क्योंकि देखिए यहाँ पर भी आपको टेन इंटू यानी कि दस गुना रिवार्ड पॉइंट मिलेंगे on dining, movies, departmental stores and grocery spend. अगर आप यहाँ पर खर्च करते हैं Credit Card के जरिए पेमेंट तो आपको टेन गुना रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। और भी कई सारे इसके फीचर्स हैं, इस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। या फिर अगर आप यात्रा ज़्यादा करते हैं तो आप सेकेंड वाले कार्ड को चूज कर लीजिए। या फिर अगर आप I R C T C S B I platinum card बनवाना चाहते हैं तो आप इसे भी चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं मान लीजिए फर्स्ट वाले कार्ड को चूज करता हूँ, यही कार्ड मैं बनवाना चाहता हूँ, तो इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कार्ड आपको शो हो जाएगा। उसके जस्ट नीचे यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखेंगे, privileges, features, fees and charges, यानी कि इसके क्या फीचर हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको कैसे कैसे यूज करना है, कितना यूज करने पर कितना ऑफर मिलेगा, ये सारा कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। आप रीड कर लेना और फीचर्स पर क्लिक करके आप इसका फीचर भी देख सकते हैं, रीड कर लेना। उसके बाद यहाँ पर फीज एंड चार्जेज, यानी कि इस कार्ड के क्या क्या चार्ज हैं, जैसे आपको यहाँ पर चार सौ निन्यानवे रुपये एनुअल यानी कि एक साल में चार सौ निन्यानवे रुपये लगेंगे। अगर आप वहीं पर एक साल में एक लाख रुपया इस Credit Card के जरिए स्पेंड करते हैं तो आपको नेक्स्ट ईयर का चार सौ निन्यानवे रुपया माफ़ कर दिया जाएगा, यानी कि नहीं लगेगा, ठीक है। यहाँ पर एक्सटेंडेड क्रेडिट है, ये सारा क्रेडिट है, बीस से पचास दिनों के लिए आप क्रेडिट ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप रीड कर लीजिए। अगर मैं रीड करने लूँगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। आप इस कार्ड के जरिए ई एम आई पर कोई प्रोडक्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सारे के सारे cash advance, cash advance fee, other charges, ये सारा कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, आप रीड कर लेना। अगर आप इस कार्ड को बनवाना चाहते हो तो आप अप्लाई now पर क्लिक कीजिए। अगर इस कार्ड को आप नहीं बनवाना चाहते, आप Simply click credit card को बनवाना चाहते हैं तो आप बैक आ जाइए।
ठीक है, और बैक आ जाइए। यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है ऑल का, आप ऑल पर क्लिक कीजिए तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे कार्ड देखने को मिल जाएंगे। ठीक है दोस्त, अगर आप लाइफ स्टाइल के लिए बनाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए। अगर आप रिवार्ड पाना चाहते हैं, यानी कि आप ये चाहते हैं कि मैं Credit Card का यूज़ करूं तो काफ़ी ज़्यादा रिवार्ड मुझे मिले, तो आप रिवार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। अगर आप शॉपिंग के लिए Credit Card बनवाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कीजिए, या फिर ट्रेवल के लिए बनवाना चाहते हैं तो ट्रेवल के लिए क्लिक कीजिए। तो मैं शॉपिंग के लिए बनवाना चाहता हूँ और साथ ही ये भी चाहता हूँ कि मुझे लोन भी मिले। वैसे Credit Card का मतलब ही होता है कि लोन, क्रेडिट का मतलब होता है लोन, तो आप किसी भी कार्ड से लोन ले सकते हैं। तो मैं शॉपिंग पर क्लिक कर देता हूँ। शॉपिंग पर क्लिक करने के बाद देखिए फर्स्ट ऑप्शन में आ गया है Simply click S B I card और सेकंड ऑप्शन आया है simply save S B I card. ठीक है, तो यहाँ पर देखिए get up to ten X reward point every time you spend online, simply click में ये ऑप्शन है तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद इस तरह का यूजर इंटरफेस दिख जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है अगर आप ऑनलाइन स्पेंड करते हैं इस Credit Card के जरिए तो आपको 10 गुना रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। अब क्या-क्या मिलेगा वो आपको यहाँ पर देख लेना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है e shopping reward, earn ten X reward point on online spends with exclusive partners Amazon, Book My Show, Cleartrip, Lenskart, Netmeds, Urban Clap. अगर आप यहाँ पर इन सारे वेबसाइट पर कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हैं तो आपको टेन एक्स रिवार्ड पॉइंट मिलेगा अगर आप इन सारे वेबसाइट पर इस Credit Card के जरिए पेमेंट करते हैं तो। ठीक है, वहीं पर देखिए नेक्स्ट जो रिवार्ड है वो है अर्न फाइव गुना reward on all other online spend. इसके अलावा इन सारे वेबसाइट के अलावा अगर दूसरे वेबसाइट पर जाकर के ऑनलाइन परचेज करते हैं और इस Credit Card से आप पेमेंट करते हैं तो आपको पाँच गुना रिवार्ड पॉइंट मिलेगा। वहीं पर earn one reward point per R S one hundred on all other spends. अगर आप एक सौ रुपये तक का सामान परचेज करते हैं तो आपको एक रिवार्ड पॉइंट मिलेगा अगर किसी और जगह परचेज करते हैं तो। ठीक है, तो इस तरह से रिवार्ड आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए माइलस्टोन रिवार्ड्स है, e voucher worth R S two thousand on annual online spends for R S one lakh. E voucher भी आपको मिलेगा दो हज़ार का अगर आप एक लाख रुपया एक साल में खर्च कर देते हैं, स्पेंड कर देते हैं इस Credit Card के जरिए तो। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सारे कुछ दिख जाएंगे आपके माइलस्टोन रिवार्ड्स या फिर rewards enjoy complete fuel freedom, मतलब कि एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज वेव हो जाएगा, मतलब कि माफ़ कर दिया जाएगा अगर आप इस कार्ड के जरिए ट्रांजैक्शन करते हैं तो बिटवीन पाँच सौ रुपये से लेकर के तीन हज़ार रुपये तक। ठीक है दोस्त, तो वो भी सरचार्ज वेव कर दिया जाएगा। और maximum surcharge waiver of R S one hundred per statement cycle pen credit and card account. Annual fee reversal यहाँ पर है। उसके बाद कॉन्टैक्टलेस टेक्नोलॉजी यहाँ पर है, तो आप इसे रीड कर लीजिए, फीचर्स पर क्लिक करके फीचर्स आप इसका पढ़ लीजिए। उसके बाद देखिए ये सारे फीचर्स है। उसके बाद यहाँ पर देखिए फी एंड चार्जेज हैं, यहाँ पर भी आपको चार सौ निन्यानवे रुपये एनुअल फी लगेंगे। ठीक है, वैसे ये स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छा है। ठीक है, तो अगर आपको ये कार्ड अच्छा लगता है, आप इस कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपली आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई नाउ का। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आता है कि किनको ये कार्ड या फिर किनको Credit Card दिया जाएगा और किनको नहीं दिया जाएगा। तो दोस्त आप कमेंट करना, उस पर भी मैं एक पार्टिकुलर वीडियो बना दूंगा। क्योंकि अगर आप एक स्टूडेंट हैं या फिर आप कोई काम करते हैं या फिर आप सैलरी पर रहते हैं या फिर आप कोई बिजनेसमैन हैं या फिर आप जॉब करते हैं, यानी कि कुल मिलाकर के आपको कहीं से सैलरी आती है, आपका कोई सोर्स ऑफ इनकम है, तो आप Credit Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बात आती है कि अगर स्टूडेंट है वो कुछ भी नहीं करता, या भी कोई भी पर्सन ऐसा है वो कुछ भी नहीं करता, कहीं से कमाता नहीं है, वो खेती गृहस्थी करता है, तो वो कैसे करेगा, कैसे कार्ड ले पाएगा? तो दोस्त आप कमेंट करना, उस पर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा और साथ ही उसी वीडियो में बताऊंगा कि Credit Card के फायदे और नुकसान क्या क्या हैं। ठीक है, तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए। अब अगर आपको अप्लाई करना है, आपको ये कार्ड अच्छा लगा तो आप अप्लाई नाउ पर नीचे में एक ऑप्शन है, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन है सेलेक्ट सिटी का, तो आप इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप सिटी सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि अगर यहाँ पर आपको एक लिस्ट मिल जाएगी सिटी की, अगर आपको इन लिस्ट में से आपका सिटी का नाम नहीं दिख रहा तो आप यहाँ पर फ़ोन भी कर सकते हैं, यानी कि कॉल भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है if your city is not in list please contact SBI card helpline on इतना prefix local STD call code. तो एसटीडी कोड लगा करके आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और उनको आप अपना प्रॉब्लम बता सकते हैं कि सर मेरा जो है वो सिटी का नाम इस लिस्ट में नहीं दिख रहा, मैं क्या करूं, तो वो आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर देंगे। ठीक है, तब जाकर के आपका यहाँ पर सिटी का नाम दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप इस पर क्लिक कीजिए। अब मान लीजिए इनमें से अगर आपका कोई सिटी है तो आप सिंपली सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक कीजिए। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर दिख जाएगा। उसके बाद आपको I agree पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ फॉर्म फिलअप करने हैं। ठीक है, जैसा कि यहाँ पर देखिए आपका टाइटल और फर्स्ट नेम आ चुका है, मिडिल नेम आपका है तो आ जाएगा, अदरवाइज ऐसे ही ब्लैंक रहेगा। उसके बाद आपका लास्ट नेम और डेट ऑफ बर्थ ये सारा कुछ आपका दिख जाएगा, यानी कि आपका पर्सनल डिटेल्स यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन आपको चूज करना है, ऑक्यूपेशन, ग्रॉस एनुअल इनकम, ये सारा कुछ आपको यहाँ पर डालना है। तो आप क्वालिफिकेशन पर क्लिक कीजिए, आप टेन और बिलो हैं यानी कि मैट्रिक पास हैं या फिर उससे कम ही है तो आप चूज कर लीजिए। अगर ग्रेजुएट हैं तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए, तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद ऑक्यूपेशन आपका क्या है, आप रिटायर्ड पेंशनर हैं या फिर सैलरी पर रहते हैं या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या स्टूडेंट हैं तो आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ग्रोस एनुअल इनकम इस पर क्लिक करके आपका इनकम कितना है, एनुअल इनकम आप चूज कर लीजिए। तो मैं चूज कर लेता हूँ, चूंकि अगर आप एनुअल इनकम चूज नहीं करते हैं तो आपको नहीं मिलेगा Credit Card, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप यहाँ पर चूज कर लेना एनुअल इनकम। उसके बाद यहाँ पर आपका mobile number, email ID, PAN details सारा कुछ रहेगा। अगर पेन डिटेल्स आपने नहीं डाल रखा है तो यहाँ पर आप डाल सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है you can't apply for this card, please contact SBI customer care. मतलब कि मैं इस कार्ड के लिए अप्लाई नहीं कर सकता, चूंकि मेरा जो लिस्ट है, मतलब लिस्ट में अभी मेरा सिटी का नाम नहीं दिख रहा, इसलिए मैं अप्लाई नहीं कर सकता। तो दोस्त इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा क्योंकि आगे के प्रोसेस में क्लियर नहीं कर सकता। किसी नेक्स्ट वीडियो में जब मुझे यहाँ पर मिल जाएगा ऑप्शन सिटी का तो मैं आगे किसी नेक्स्ट वीडियो में पूरा प्रोसेस बताऊंगा। और साथ ही अगर आपको भी सिटी का नाम नहीं दिखता है तो आप कॉल भी कर सकते हैं, या फिर आपको स्क्रीन पर एक ईमेल आईडी दिख रही होगी, उस ईमेल आईडी पर आप मेल भी कर सकते हैं और वहां पर आप प्रॉब्लम बता सकते हैं कि सर मुझे सिटी का नाम नहीं दिख रहा जब मैं Credit Card apply करना चाहता हूं, तो प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए इमीडिएटली, तो आपका प्रॉब्लम बहुत ही जल्द सॉल्व कर दिया जाएगा। तो दोस्त इस तरीके से आप Credit Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है अब आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपके माइंड में किसी भी तरह का डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट जरूर कर देना। तो आज बस।
सो आई होप फ्रेंड्स आज की यह वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आई होगी और साथ ही आपको पूरी बारीकी से नॉलेज मिल गई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे प्रेस कर देना और साथ ही इस वीडियो को जितना ज्यादा हो सके प्लीज शेयर जरूर कर देना। और अगर आप लोग मेरे को पहली बार देख रहे हो ना तो वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके साथ ही नोटिफिकेशन बेल को जरूर से जरूर दबा देना ताकि इसी तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंच सके। तो फिर मिलता हूं आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।